समय आप ये तस्वीरे हरियाना के करनाल से देख सकते हैं कुछी मिनट पहले काफी तेज हवा चली थी और करनाल के कैथल रोड पर सिद भाई लालू जी का जो गुरुदवारा है उनकी जो मार्किट है बार वहां पर जो है उपर से आप देख सकते हैं भारी भरकम जो पूरा जिए छज़ता है जो पूरी दिवार थी पूरी की पूरी दिवार जो है नीचे आगे रिजिसमें एक वक्ति जो है इस मलबे के रही कि शाम का समय नहीं था क्योंकि शाम के समय सभी दुगानदार बहार भी बैटे होते हैं कुछी देर पहले जो काफी तेज हवाय अचानक चली उसके कारण जो है आप देख सकते हैं करनाल के कैथल रोड पर भाई लालू जी का जो गुर्दवारा है उसके बाहर जो गुर कर जाए गया है तमाम लोग इस समय यहां पर मौजूद हैं दुकानदार यहां पर मौजूद हैं उनसे हम जानना चाहेंगे समय तस्वीर हैं आप देख सकते हैं करनाल के कैथल रोड पर हमौजूद है कपड़े का शोरूम था किस तरह से उनकी मोटसाइकल पूरी नीचे दब गई है किस तरह से दुकान के आगे पूरा सज्जा गिरके हैं जो मालिक है उनसे जानना चाहेंगे सरक क्या कुछ बताना चाहेंगे किस नाम से मार्केटर कहां पर यहाद्सा हुआ है पाई लालो जी गुर्दवारा मार्केट है और फ्यूल दी फैशन स्टोर कपड़ की दुकान है पांच सेकेंड का तुफान आया था पांच सेकेंड के तुफान में पूरी की पूरी दिवार यह नीचे गिर गी और हमारी मार्केट में रमेश गुलाटी है चाय वाला वह इसके निच्छे दब गया दिवार की निच्चे उसको निकाल ला ऑस्पिटल पूरी मार्केट का नुक्सान हुआ सारी दिवार सारे बोर्ड विगारा सब गिर गया है जी बुल्ट मोट से गिलना दो वो नीच्चे आगी अंदब गी है क्या नाम आपका विशाल वाली है तो यह आप देख सकते हैं जो सेवादार हैं गुरद्वारे से तुरंत जो है म दुकान है यहां पर तो जैसे में दुकान के रेंटे करा सरी दिवार सार नीचे कर गी थी और यहां पर हम बाहर आके देखा यहां बंदा फसा पड़ा जो चैवाला है उसका ने चार बादे पने उठाया उसको तो दाखिल करते हैं तो फून निकला सब्सक्राइब निकला अचानक जो कुछी देर पहले काफी तेज हवा चली ती जिसके बाद आप देख सकते हैं एक सक्स भी किस तरह से मैं पको बताना चाहूंगा कल्बा आप देख रहे हैं इसके नीचे जो है दबकर वे घायल हो गया था चार-पांच लोगों ने बड़ी मुश्किल से उसको बाहर निकाला चाहे देने में मार्किट में आए था चाहे की दुकान उसकी यहां पर है और किस तरह से बगवान का शूकर है वाई गुरू का शूकर है कि काफी लोग जो है यहां पर अमूमन शाम के समय बाहर बैठे होते हैं पीछे लालू जी का गुरूद्वारा है काफी मशूर गुरूद्वारा काफी परशिद गुरूद्वारा काफी मानेता है उसकी करनाल कैथर रोड पर नहर के किनारे हम खड़े हैं जहां पर आप देख सकते हैं जैसे ही इतना बड़ा धमाका होता है आप देख सकते हैं एक बुलेट मोटसाइकल जो पीछे से टूटी है एक और मोटसाइकल जो है उस मलबे के पीछे जो है दभी हुई है और किस तरह से यह सारा का सारा जो मलबा है आप सभी दुकानों के बार जाती है गनीमत यह रही कि लोग जो हैं बाहर नहीं बैठे थे एक चाये वाला बाहर जरूर चाये देने आया हुआ था वह उस मलबे के नीचे आ जाता है तो सेवादार हमारे साथ मौजूद है क्या कुछ बताना चाहेंगे सिर्क कितने बजी हाथसा हो और क्या जानकारी अधरी आई एक दो मिंट के लिए यहां निचे वार तो कुदर थी वह अंदर चले गया को गाड़ी आए नी थी तो बाहर काम करते हैं अधिक दिखानी आगे भी बिल्कुल जी कुछ दिखानी अंदेरा आ गया बिलकुल ही कि वाइट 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 वो पूरी बनी हुई दिवार पूरी बनी हुई दिवार अंदाजन अगर इसकी बात की जाए साट से सतर फुट से ओपर की जो है इसकी उंचाई होईगी और किस तरह से आप देख सकते हैं चोड़ा पन होगा और किस तरह से आप देख सकते हैं पूरा मलबा पूरा मलबा दुकानों के बाहर गिर गिर गया सारी दुकाने यहां पर मौजूद थी और किस तरह से जो भा हाथसा होना होने से टला है बगवान का शुकर है कि सभी दुकानदार सुरक्षित है शाम के समय कर यह हाथसा होता तो तकरीबन दुकानदार शाम के समय अपने दुकानों के बाहर इसी छज्जे के नीचे बैठे होते थे लेकिन दुपेर को यह हाथसा हुआ एक सक्स जिसकी चाहे के दुकान है वो चाहे हाँ पर देने आया हुआ था और किस तरह से इस मलबे के नीचे आ जाता है खूनी खूनी या भी करा हुआ है और लहु लुहान हालत में उसको सरकारी होस्पिटल में लेकर जाए गया है यह तस्वीरे से मैं आप देख सकते हैं किस तरह से मैं उपर का शेटर था जो एक उसका चज्जा बना हुआ था वह भी भारी बेर कम यहां गुर जाता है दुकान के माली कमार सथ मौजूद है अंदर ही बैठेते सब यहां सब्सक्राइब होगी हां जी दुमाका हुए तो कुछी देर की आई थी पांस साथ सेकिंड का तुपां अब भी जो है आपको दिखाना चाहेंगे उपर जो है त्रेड आई हुई है इसको पूरे तरीके से जो है अभी रिपेरिंग कराई जाएगी रिपेरिंग कराई जाने के बाद ताकि दुबारा से कोई हाथसा ना हो क्योंकि अभी कच्छी दिवार है आप देख सकते हैं जबे के नीचे जो जो एक शक्स जो दब गया था चाहे वाला था उसको जो है लोलूल हालत में उठाया जाता है और उसके बाद उसको सरकारी होस्पिटल में ले कर जाया गया तो लगातार करनाल बेकिंग नुज आप सभी से अपील करेगा जो भी लोग इस वीडियो को द हर बड़ी ख़बर आपके मुबाइल फोन तक तुरंट पहुंचेगी कमल मिड़ा करनाल बेकिंग नुज करनाल